राम राम। पिछले दिनों में अंबाला गया, रास्ते में एक ढाबा आया, वहाँ पर रुके नाश्ता करने के लिए, वहाँ पर आलू के परांठे मंगवाए दही के साथ। दही के साथ जब आलू के परांठे आए तो एक उपाय मेरे दिमाग में करोंद गया जो lalkitab अक्सर करवाती है शुक्र ग्रह को अच्छा करने के लिए। आज मैं वही उपाय आपके साथ बांटने जा रहा हूँ और ये उपाय करने से आप अपने शुक्र ग्रह को अच्छा कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करके रख लें। बहुत ही कम शब्दों में वो उपाय मैं आपको बताऊँगा। पहले समझे lalkitab में वो उपाय क्या है। जब भी शुक्र खाना नंबर नौ में होता है, lalkitab इस शुक्र को अच्छा नहीं मानती। lalkitab के अनुसार शुक्र जब खाना नंबर नौ में आता है तो शुक्र की ऊर्जा कमजोर हो जाती है और मंगल बद की उत्पत्ति हो जाती है। तो यहाँ पर शुक्र के जो परिणाम है, आपके जीवन में लग्जरी कम हो जाती है, पैसा कम हो जाता है, मेहनत बढ़ जाती है, बेवजह के झगड़े आपके जीवन साथी के साथ होने लग पड़ते हैं, विचारिक मतभेद घर में बन जाते हैं। देखने में आता है इंसान अपने जीवन में कंफर्ट और सुख भोग ही नहीं पाता। उस समय हमें क्या उपाय बताती है lalkitab? lalkitab कहती है कि भाई दही लो, तो ये दही है बाउल में, ये दही लो और दही में काली मिर्च डालो। ये है काली मिर्च का डिब्बा, इसको आप दही में मिला लें। काली मिर्च मैं आपको बता दूँ, अगर दही शुक्र है तो काली मिर्च शनि है। जब हम दही में काली मिर्च मिलाकर खाते हैं तो इन दोनों के मिलने से, है ना, जैसा कि आप देख रहे हैं ये इसमें काली मिर्च आ गई, ठीक है ना, तो इन दोनों के मिलने से शुक्र और शनि मिले तो केतु बन गया, है ना। तो यहाँ पर नवम भाव में केतु होता है उच्च का, यहाँ से अब शुक्र का फल हो गया खत्म और केतु का हो गया प्रकट। और जो शुक्र यहाँ पर बैठे हुए दुष्परिणाम दे रहे थे, केतु यहाँ पर प्रकट होके उच्च के परिणाम ले आया, क्योंकि नवम भाव में केतु के फल बढ़िया होते हैं। तो इसलिए यहाँ पर दही में काली मिर्च डाल के खाने के लिए कहा गया है, ठीक है ना। तो ये उपाय क्या हम सिर्फ शुक्र जब खाना नंबर नौ में हो तब कर सकते हैं? क्या हम ये नहीं सोच सकते? हम साधारण जीवन में देखें तो हम दही खाते हैं और कई लोग काली मिर्च डाल के ही खाते हैं। जैसे उस ढाबे में मैं गया तो वहाँ काली मिर्च का पाउडर पड़ा था, मैंने डाला, मुझे ध्यान आ गया, है ना। तो हम अगर दही में काली मिर्च डाल के खाते हैं तो ऑटोमेटिकली शुक्र के अगर दुष्परिणाम आपके जीवन में आ रहे हैं, आपके जीवन में कंफर्ट नहीं है, आपके जीवन में लग्जरी नहीं है, आपके जीवन में सुख नहीं है, विचारिक मतभेद है जीवन साथी से, और आप सुख की सांस ले ही नहीं पा रहे, तो ये उपाय एक बार दोहरा के देखें, कुछ समय लगातार करें अगर आप दही खाते हैं, ठीक है ना। फिर देखें कि आपके ये शुक्र ग्रह आपको कैसे परिणाम देते हैं। ऐसी आशा करता हूं आप निराश नहीं होंगे। उपाय करके देखें, माता रानी की कृपा से लाभ होगा। जय माता दी।